नंदनवन थाने के हसनबाग में तेज बाइक चलाने को लेकर दो गुटों के बीच गैंगवार हो गई। अपराधी शमशेर के बेटे द्वारा माउजर लहराने से परिसर में दहशत फैल गई। देर रात तक पुलिस आरोपियों की खोजबीन में जुटी हुई थी।
बताया जाता है कि रात सवा आठ बजे हसनबाग के चर्चित अपराधी शमशेर के बेटे मकसूद और उसके मित्र का तेज बाइक चलाने को लेकर प्रतिद्वंदी शाहरुख गुट के युवक से विवाद हुआ। इस वजह से दोनों गुट के समर्थक आमने सामने आ गए। शाहरुख के गुट ने मकसूद की पिटाई कर दी। मकसूद की पिटाई होने से शमशेर का दूसरा बेटा परवेज आग बबूला हो गया। वह घर माउजर ले आया। वह साथियों के साथ माउजर लहराते हुए शाहरुख के घर के सामने पहुंचा। वहां हंगामा मचाने लगा। परिसर की एक इमारत पर खड़े युवक ने इस घटना की क्लिपिंग बनाकर वायरल कर दी। इससे हसनबाग में गैंगवार भड़कने की खबर फैल गई। नंदनवन थाना क्राइम ब्रांच की पुलिस मौके पर पहुंच गई। देर रात तक पुलिस आरोपियों की खोजबीन में जुटी हुई थी। बताया जाता है कि कुछ समय से हसनबाग परिसर में आपराधिक गतिविधियां काफी बढ़ गई है। युवकों के नए नए गुट बन गए हैं। वे अपना दबदबा बनाने के लिए परिसर में दहशत मचाते हैं। नंदनवन पुलिस के अधिकारियों की वजह से हालत खराब होने की चर्चा है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.